Hello guys, welcome back to Tech Suvidha YouTube channel. और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे intel के बारे में, क्योंकि यार कुछ काफ़ी अच्छी न्यूज़ फाइनली intel की तरफ से भी आ रही है कि उनके जो नेक्स्ट जेन के cpus है वो काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस आपको देने वाले हैं। अब यार देखो, अगर आप intel के फैन हो तो पिछले तीन चार साल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हार्ड रहे, क्योंकि इस वक्त सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ चल रहा है और एक ही नाम चल रहा है और वो है एएमडी या तो राइजन, ठीक है ना। ऑब्वियसली बात है, अगर आप एएमडी की बात करोगे तो राइजन का बात आएगा और आप अगर राइजन की बात करोगे तो एएमडी का बात आएगा, क्योंकि एएमडी का ही प्रोडक्ट है राइजन। अब जहां पे एएमडी हमेशा नई नई generation के cpus लाते जा रहे हैं, अपने ट्रांजिस्टर्स की जो डेंसिटी है उसको बढ़ाते जा रहा है, ट्रांजिस्टर्स की जो पिच साइज है उसको छोटा करे जा रहा है। आई I mean mean, आपने देखा होगा कि ये जो नैनोमीटर होते हैं, अगर जिनको ट्रांजिस्टर्स का मतलब नहीं समझ में आ रहा है तो आपने नॉर्मली देखा होगा कि आप जितने भी cpus होते हैं ना उनके अंदर नैनोमीटर नैनोमीटर करके आता है। जैसे कि जेन वन था आपका twelve nanometre, sorry fourteen nanometre, बाद में जेन प्लस था ट्वेल्व नैनोमीटर और अब जेन टू है आपका सेवन नैनोमीटर। बट intel के अंदर आपने ऐसा प्रोग्रेस नहीं देखा होगा, क्योंकि intel का I think twenty fifteen या ट्वेंटी सिक्सटीन से जब से स्काईलेक लॉन्च हुआ है तब से वही same fourteen nanometre, fourteen nanometre, fourteen nanometre plus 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 और पता नहीं कितना इन्फिनिटी तक जाएगा, वही अभी तक चल रहा है। सच में इस वक्त जितनी पतली हालत है ना intel की, शायद ही कभी intel की इतनी पतली हालत रही होगी, क्योंकि उनके शेयर्स यहाँ पे इस वक्त जो सिक्सटीन परसेंट नीचे चल रहे हैं तो एएमडी के वही मतलब प्लस फिफ्टीन परसेंट ऊपर चल रहे हैं। तो मतलब आप खुद ही समझ सकते हो कि इस वक्त मतलब कौन सी कंपनी कितना बेटर कर रही है। ऊपर से intel की स्टॉक इश्यूज, फिर बाद में स्टॉक इश्यूज की प्रॉब्लम नहीं, इतनी सारी वल्नरेबिलिटीज नई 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 मतलब आती जा रही है intel की तरफ से, तो लोग ना अब, अब स्केप्टिकल हो रहे हैं। अब intel का cpU ना ज्यादातर लोग लेना नहीं चाहते हैं। बट अब जो यार हार्डकोर intel फैंस है वो तो मतलब कब से वेट कर रहे हैं कि intel अब फाइट बैक करेगा, अब फाइट बैक करेगा, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। तो चलिए फाइनली अब बात करते हैं उस रे ऑफ होप की जो कि मैं आपको आज बताने वाला हूं। तो यस, फाइनली intel का 10 नैनोमीटर अब फिक्स हो चुका है और आपको नेक्स्ट जेन के जो intel के cpus होंगे वो ऑब्वियसली बात है 10 नैनोमीटर के ऊपर देखने को मिलेगा। चलो इससे पहले कि हम 10 नैनोमीटर के बारे में बात करें, उसकी अच्छाइयां उसकी बुराइयां करें, सबसे पहले हम आपके 11th gen cpus के बारे में बात करें तो जो कि नेक्स्ट ईयर आने वाले हैं या फिर इसी ईयर एंड में आएंगे intel की तरफ से, ठीक है, जो कि होगी 11th gen के cpus, डेस्कटॉप cpus। तो आपके जो 11th gen के डेस्कटॉप cpus है उनके अंदर भी 14 नैनोमीटर प्लस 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 मतलब वही टेक इस्तेमाल करा जाएगा, लेकिन इस generation के cpU के अंदर आपकी जो आईपीसी है वो अराउंड 15 से 20% बढ़ी रहेगी। मतलब कि जो करंट जेन की cpus है उनके मुकाबले आपको 15 से 20% ज्यादा आईपीसी देखने को मिलेगा। अब वो इसीलिए हो पा रहा है क्योंकि आपका जो intel है वो अपनी जो 10 नैनोमीटर का कोर है या फिर जो आर्किटेक्चर है उसको 14 नैनोमीटर पे बैक पोर्ट कर रहा है, है ना। मतलब कि वो 10 नैनोमीटर के लिए ऑप्टिमाइज था लेकिन उसे 14 नैनोमीटर में टेक्निकली वर्क करा जा रहा है, क्योंकि आपके एएमडी का जो zen 3 CPU आने वाला है जिसके अंदर ऐसा बोला जा रहा है कि 15 से 20% आईपीसी ज्यादा होगा, बाद में इंटरकोर लेटेंसी कम होगी तो गेमिंग के लिए अच्छा होगा, तो उससे कंपीट करने के लिए intel को कुछ ना कुछ तो मतलब प्रोडक्ट मार्केट में लाना पड़ेगा, है ना, जब तक कि वो 10 नैनोमीटर पे एक्चुअली चले नहीं जाते। तो उन्होंने यही काम करा हुआ है कि आपके जो 10 नैनोमीटर का आर्किटेक्चर है जो कि आपका सनीकोव उसको बैकपोर्ट कर दिया हुआ है। अब इससे आपकी जो आईपीसी है वो अराउंड 20 परसेंट के आसपास बढ़ जाएगी नेक्स्ट जेन cpus के अंदर। लेकिन क्योंकि यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर की साइज़ है वो उतनी की उतनी ही है मतलब कि यहाँ पे जो कोर्स को ज़्यादा बढ़ा नहीं सकता intel है ना? मतलब कि आपको मैक्स टू मैक्स जो कोर्स आपको देखने को मिलेगा 11th generation के अंदर वो एट कोर होगा, ठीक है? एट कोर और सिक्सटीन थ्रेड यानी कि आई नाइन आपको 11th generation cpus के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। और उसका रीजन ये है कि ऑलरेडी आपका जो एट कोर वाला आई सेवन cpu होगा वो ऑलरेडी मतलब अगर ओवरक्लॉक करोगे तो अराउंड 355 वॉट्स मतलब ऐसा कुछ पावर कंज्यूम करेगा। तो अगर उसके ऊपर 10 कोर या 12 कोर का मान लो कि बनाता भी है intel मतलब cpu उतना कोर का तो उसकी जो पावर कंजम्पशन है वो बहुत ही ज़्यादा होगी और बाद में उसकी जो सिलिकॉन की डाई साइज़ होगी वो बहुत ही ज़्यादा बड़ी होगी। और आपको मालूम है कि मतलब अगर सिलिकॉन इंडस्ट्री में आप हो तो जितनी बड़ी डाई होती जाती है, उसका जो यील्ड है ना उतना ही खराब होते जाता है। तो ऑब्वियसली बात है यार, अगर यील्ड खराब होगा तो मुनाफा नहीं होगा और मुनाफा नहीं होगा तो intel सस्टेन कैसे करेगा अपना बिज़नेस मॉडल है ना? और ऊपर से ऐसा सुनने में भी आ रहा था कि यहाँ पे आपको क्लॉक स्पीड का रिग्रेशन देखने को मिलने वाला है 11th जेन के cpus के अंदर intel के। बट ये रूमर सब मतलब थोड़े फॉल्स लग रहे हैं क्योंकि अब ऐसा माना जा रहा है कि आपका जो intel के 11 जेन के cpus होंगे, वो भी फाइव गीगाहर्ट्ज टेक्निकली हिट कर पाएँगे। तो मतलब यार भले ही सौ, दो सौ मेगाहर्ट्ज करंट जनरेशन के मुकाबले अगर कम भी होता है क्लॉक स्पीड बट क्योंकि ट्वेंटी परसेंट आईपीसी रहेगा तो ऑब्वियसली बात है आईपीसी ज़्यादा मैटर करता है ना कि क्लॉक स्पीड है ना? हालाँकि कुछ लोग समझते हैं कि क्लॉक स्पीड जितना ज़्यादा है cpu उतना अच्छा है बट एक्चुअल में आईपीसी मैटर करता है यस क्लॉक स्पीड मैटर करता है, लेकिन कुछ हद तक। और आप जितना छोटा ट्रांजिस्टर बनाते जाओगे क्लॉक स्पीड का रिग्रेशन आता ही है। तो यही सबसे स्मार्ट मूव है कि आप आईपीसी की तरफ़ बढ़ो, अगर क्लॉक स्पीड साथ में सौ, दो सौ मेगाहर्ट्ज बढ़ जाता तो अच्छी बात है, नहीं बढ़ता तो कोई बात नहीं, लेकिन आप आईपीसी को इंक्रीज करो, और यही अब intel भी करने वाला है। बट intel कुछ भी कर ले यार टेक्निकली मैं एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा कि मुझे नहीं लगता कि 11th जेन जो आपके है जेन थ्री से कम्पीट कर पाएँगे, चाहे वो पावर के मुकाबले में हो आई मीन एफिशिएंसी के मुकाबले में, या फिर रॉ हॉर्स पावर के बारे में बात करा जाए मतलब कि आईपीसी और गेमिंग क्लॉक स्पीड्स है ना, और गेमिंग में परफॉर्मेंस कैसा मिलता है। प्रोबेबली इस जनरेशन के अंदर जो आपका जेन थ्री आएगा एएमडी फाइनली गेमिंग के अंदर ओवरटेक कर लेगा intel को। मुझे मालूम है कि वो तो मतलब दो जनरेशन से बोला जा रहा है कि क्लोज आएगा या ओवरटेक कर लेगा जेन टू के अंदर तो बोला गया था कि ओवरटेक कर लेगा एक दो परसेंट से, लेकिन नहीं हो पाया। बट इस जनरेशन के अंदर ऑब्वियसली बात है, ज़रूर कर लेगा। और हाँ गाइस फाइनली 11th जेन के cpu के साथ में आपके नए मदरबोर्ड भी लॉन्च होंगे और पीसीआई फोर्थ जनरेशन सपोर्ट करेंगे ये cpus भी। एंड यस आपके जो करंट जनरेशन के मदरबोर्ड है, यानी कि टेंथ जनरेशन वाले cpus जो सपोर्ट करते हैं, जो मदरबोर्ड उनके अंदर बायोस अपडेट आप डाल के 11th जेन के cpus का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन हम लोगों ने देखो 11th जेन cpus के बारे में जो भी प्रॉब्लम था, जो भी अच्छाई थी, सब बात कर ली, ठीक है। अब आते हैं हमारे एक्चुअल टेन नैनोमीटर प्रोडक्ट के ऊपर, जो कि आपकी 2021 में आएगी, जो कि एक्चुअल इनोवेशन होगा। अब यार बहुत सारे एएमडी फैंस ये बात बोलेंगे कि यार देखो अब जब आप बात कर रहे हो टेन नैनोमीटर की, intel की टेन नैनोमीटर जब आएगी 2021 में, तब तो आपका जेन फोर आ जाएगा।
और जेन 4 तो प्रोबेबली 5 नैनोमीटर के ऊपर रहेगा, तो 10 नैनोमीटर वर्सेस 5 नैनोमीटर ऑब्वियसली बात है एएमडी जीत जाएगा। तो देखो गाइस ऐसा नहीं है, है ना, क्योंकि ऑब्वियसली बात है आपका जो intel है ना वो डेंसिटी पे ज्यादा ध्यान देता है, मतलब कि एक सर्टेन एरिया के अंदर कितने ज्यादा ट्रांजिस्टर्स वो क्रैम कर सकता है, वो इस हिसाब से जाता है। इसीलिए आपके जो intel के सिलिकॉन होते हैं वो ऑब्वियसली बात है वो हार्ड होते हैं मैन्युफैक्चर करने के लिए, इसीलिए आपको दिख रहा होगा कि intel इतना ज्यादा मतलब 10 नैनोमीटर को डिले कर दिया, क्योंकि उन लोगों ने ना 14 नैनोमीटर के मुकाबले जो डेंसिटी थी वो 2.7 टाइम्स रखी हुई थी, जिसको कि वो अचीव नहीं कर पाए। और वही एएमडी जो है वो टीएसएमसी पे निर्भर करता है, और टीएसएमसी जो है जो भी नया आपका नोड आ जाता है उसको पहले लेकर आ जाता है, उतना एग्रेसिव मतलब डेंसिटी के ऊपर ध्यान नहीं देता है, बट धीरे धीरे उसी नोड को वो इंप्रूव करता रहता है। जैसे कि आपका पहले एन सेवन आया, बाद में एन सेवन पी आ गया, बाद में एन सेवन प्लस आ गया ईयूवी वाला, तो मतलब टीएसएमसी इस तरीके से काम करता है। और वही intel क्या सोचता है कि एक ही बार में एक अच्छा नोड निकाल दिया जाए, बाद में उसे 2-3 generation तक यूज करा जाए, तो इसलिए भी intel के साथ में मतलब ये प्रॉब्लम हुई। अब गाइस टेक्निकली अगर देखा जाए तो आपका जो intel का 10 नैनोमीटर है वो आपके एएमडी के 7 नैनोमीटर के आसपास आएगा, ठीक है, अगर टेक्निकली देखा जाए, क्योंकि ऑब्वियसली बात है intel के अंदर आपके जो ट्रांजिस्टर्स होते हैं वो थ्री में होते हैं, या फिर आप काइंड ऑफ 2.5D बोल सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली आपके जो ट्रांजिस्टर्स होते हैं वो प्लेनर होते हैं, मतलब कि एक पतले पेपर की तरह होते हैं। लेकिन सोर्स और ड्रेन के बीच में आपका जो इलेक्ट्रॉन्स अपने आप जंप कर जाते हैं ना, तो उस चीज को रोकने के लिए intel ने फिनफेट्स का इस्तेमाल करा हुआ है। बेसिकली आपके जो सोर्स और ड्रेन है इनके बीच में एक बैरियर ऐड कर दिया हुआ है, जिसकी वजह से कि आपके जो इलेक्ट्रॉन्स है जब तक बोला ना जाए तब तक वो जंप नहीं कर सकते ये सोर्स से ड्रेन के अंदर, ठीक है। तो इससे क्या होता है ना कि आपकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है और पावर लॉस कम हो जाता है। तो ये तो हो गया आपके नोड की बात intel के 10 नैनोमीटर की। अब आर्किटेक्चर के बारे में बात करते हैं। तो अगर आर्किटेक्चर के बारे में बात करें जाए तो इस प्रोडक्ट के अंदर आपका इस्तेमाल करा जाएगा intel की तरफ से विलो कोव कोर्स, है ना, मतलब ये जो नया आर्किटेक्चर है आपके 2021 में इसका इस्तेमाल करा जाएगा। और इसके अंदर आईपीसी इंप्रूवमेंट बहुत ही ज्यादा देखने को मिलने वाली है। अब, अब कितना ज्यादा आईपीसी इंप्रूव होगा इसके बारे में मैंने तो मतलब एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है कि intel अपने जो नेक्स्ट के आर्किटेक्चर है उनके ऊपर कितना आईपीसी गेन मतलब टारगेट कर रहा है, तो वो वीडियो का मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में और आई बटन के अंदर, तो वो आप चेकआउट कर लेना। बट टेक्निकली अराउंड 30% के आसपास आईपीसी इंक्रीज होगी इस generation के अंदर। तो ये जो cpus है 10 नैनोमीटर वाले intel की तरफ से, ये काफी ज्यादा फास्ट होने वाले हैं। अब अगर एक और आर्किटेक्चरल चेंज की बात करी जाए तो intel आपके चिपलेट डिजाइन की तरह नहीं जाने वाला जैसे कि एएमडी करता है। intel अपना खुद का एक अलग ही राउट बना रहा है और वो आपको लेकर आने वाला है बिग कोर्स और स्मॉल कोर्स, जो कि आपके मोबाइल फोन्स में इस्तेमाल करा जाता है। अगर आप एक मोबाइल के टेक गीक है तो आपको मतलब मालूम ही होगा कि मोबाइल के अंदर 3 या 4 कोर ऐसे होते हैं जो कि हायर क्लॉक स्पीड वाले होते हैं, बाद में फिर 2 या 3 कमजोर कोर्स होते हैं, या फिर इन्हीं का मतलब कम ज्यादा किया जाता है, मतलब कि बड़ा कोर छोटा कोर इनके भाई बीच में बैलेंस करके तो ये cpus बनाए जाते हैं। तो intel भी इसी तरीके से जाने वाला है। तो intel का जो हाईएस्ट एंड का मॉडल होगा उसके अंदर आपको 8 बड़े कोर्स देखने को मिलने वाला है, जिसके साथ में कि 8 छोटे कोर्स रहेंगे और साथ ही में एक जीपीयू का कोर रहेगा जो कि She GPU होगा। नहीं, मैं यहाँ पे चाइना का जो प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे एक्स ई जीपीयू की बात कर रहा हूँ जो कि intel की नेक्स्ट जेन की जीपीयू है, ठीक है, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल होने वाली है। और सिंस इस जनरेशन के जो cpus है D D R five memory support करेंगे प्रोबेबली, तो ये जो इंटीग्रेटेड जीपीयू होंगे उनको बहुत ज्यादा बैंडविड्थ मिलेगी। और ये जो इंटीग्रेटेड जीपीयू है ना एक्चुअल में आपके 1050 टू 1050 Ti जितना परफॉर्मेंस दे देंगे। तो मतलब कि आप एक्चुअल में चाहो तो 1080p medium settings की गेमिंग सिर्फ इंटीग्रेटेड जीपीयू पे ही कर पाओगे। अब ऑब्वियसली बात है intel के 10 नैनोमीटर के प्रोडक्ट के लिए यहाँ पे सॉकेट भी चेंज होगा, तो एलजीए जो भी करंट वाला चल रहा है मेरे को याद नहीं आ रहा है, उससे चेंज होकर हो सॉरी एलजीए 1200 करंट वाला चल रहा है तो एलजीए 1700 पे चलेगा आपका जो नेक्स्ट जनरेशन का cpu है, I mean 12th generation का intel cpu जो कि 10 नैनोमीटर पे होने वाला है। और आपका जो अनलॉक्ड cpu होगा ना उसकी टीडीपी 125 वॉट्स होने वाले, तो यहाँ पे intel मतलब आप टीडीपी पे भी शाय नहीं करेगा, 95 वॉट्स 95 वॉट्स के अंदर नहीं रहेगा। अब intel डरता नहीं टीडीपी को बढ़ाने से अगर परफॉर्मेंस मिल रहा है तो, जो कि काफी अच्छी बात है क्योंकि गेमर्स को टीडीपी इतना ज्यादा मैटर नहीं करता या फिर पावर कंजम्पशन इतना ज्यादा मैटर नहीं करता जितना कि परफॉर्मेंस करता है। और जो लॉक्ड processors है और जो लॉक्ड processors है उनकी टीडीपी 80 वॉट्स रखी गई है। तो यस एफिशिएंसी के मामले में काफी अच्छे हैं, ऑब्वियसली बात है। बाकी इनके अंदर बजट चिप्स भी होंगी और प्रॉब्ली बजट चिप्स के अंदर आपकी जो हाई परफॉर्मेंस स्कोर होंगे सिर्फ वही एनेबल्ड होंगे प्रॉब्ली, और साथ में इंटीग्रेट जीपीयू और उनके अंदर जो आपके छोटे कोर्स होंगे वो नहीं होंगे। और हाँ गाइस, ये छोटे कोर्स को भी ना आप कमजोर ना समझ के रखना क्योंकि ये भी मतलब बहुत ही ज्यादा हाई आईपीसी वाले कोर्स होंगे। तो एक तरीके से आप देखो ना, मतलब कि टेन नाइन हंड्रेड के को पेयर कर दिया गया है आई सेवन एटी सेवन हंड्रेड के के साथ में, तो सोचो मतलब कितना ज्यादा परफॉर्मेंस मिलेगा। और ये भी देखो कि उनके अंदर आपकी जो आईपीसी है वो काफी ज्यादा होने वाली है। अब गाइस आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि मतलब अब ये जो आर्किटेक्चर है, बड़ा कोर छोटा कोर, ये इन सब चीजों के बीच में मतलब आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो गए होगे कि मतलब पहले तो आपके नॉर्मल जो cpus होते हैं उनके लिए आपका विंडोज ऑप्टिमाइज होता है, सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइज होता है। अब जब ये बड़ा कोर छोटा कोर आएगा तो मतलब ऑप्टिमाइज होने के लिए गेम्स को विंडोज को काफी टाइम लग जाएगा ना। तो ऐसा नहीं होगा यार, क्योंकि ऑब्वियसली बात है intel डेवलपर्स के साथ काफी ज्यादा काम करता है, intel के पास पैसे भी है तो थोड़ा सा पैसा वो डेवलपर्स को फेंक सकता है कि मतलब हमारे cpu के लिए आप अपने गेम्स को ऑप्टिमाइज करो या एप्लीकेशंस को ऑप्टिमाइज करो। और बाकी विंडोज के साथ भी ऑब्वियसली बात है कोलैबोरेट करेगा कि उसकी जो cpus है एकदम बेस्ट परफॉर्मेंस दे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है यार पैसों की कमी नहीं है intel के पास, सभी लोग जानते हैं। सॉफ्टवेयर के मामले में intel AMD से बेटर है, ठीक है, अगर हम बात करें cpus में, और ये चीज कोई डिनाई नहीं करेगा। बट ये भी बात है कि जितने ही अच्छे लग रहे हैं ना ये आपके 10 नैनोमीटर के cpus, उतने ही अच्छे आपके zen 4 के cpus भी होंगे। तो ये भी देखना दिलचस्प होगा कि कौन जीतता है, क्योंकि इस जनरेशन के अंदर intel भी हेड टू हेड जाएगा और AMD तो मतलब अच्छा कर ही रहा है और आर्किटेक्चर हमेशा चेंज कर ही रहा है। बाकी एक और अगर सैड न्यूज की बात करी जाए तो ऐसा सुनने में आ रहा है कि आपका जो 7 नैनोमीटर का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है intel की तरफ से वो प्रॉब्ली अराउंड हाफ टू वन ईयर मतलब लेट रहेगा, तो मतलब वापस से डिले अब चालू हो गया। अब फाइनली आपका टेन नैनोमीटर अच्छा होते हुए दिख रहा है, तो अब सेवन नैनोमीटर के अंदर डिले आपका दिखने लगा है, जो कि सैड सी बात है, बट एक साल चलो चल जाएगा। और जिस हिसाब से intel चल रहा है फिलहाल तो मतलब, लेकिन एक एक चीज जो उनके खिलाफ जा रही है वो उनके कंपनी को डुबा रही है, ठीक है। टेक्निकली नहीं डुबा रही है, बट ऑब्वियसली बात है intel का बहुत ज्यादा लॉस हो रहा है। मतलब आप शेयर्स देख लो, एएमडी के शेयर्स इस वक्त सोर कर रहे हैं, एकदम आसमान छू रहे हैं, वो intel के डिप पे जा रहे हैं। तो जल्दी intel को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, वरना intel का हालत भी एएमडी की तरह हो जाएगा, जब एएमडी बुलडोजर ला ला के एकदम परेशान हो गया था। एनीवे लेट्स होप कि कंपटीशन हेल्दी बना रहे, हमें intel की तरफ से भी अच्छा cpu देखने को मिले और एएमडी की तरफ से भी अच्छा cpu देखने को मिले। तो इसी के साथ बस आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के बीच में। अगर आप ऐसा कंटेंट और देखना चाहते हैं फ्यूचर में तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल वाले आइकन पे क्लिक कीजिए, ताकि मैं जब भी नए वीडियोस डालूं आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन में देखिए अमेजॉन के एफिलिएट लिंक से शॉपिंग भी कर सकते हो। और हाँ guys, follow me on Instagram and join my Discord server. तो अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।